तेजस्वी यादव के लिए सबसे बड़ी परीक्षा की घड़ी आ गई है। सबसे बड़ी परीक्षा की घड़ी का मतलब कि पहली बार सत्ता में आने के बाद, पहली बार जदयू के साथ आने के बाद उपचुनाव हो रहा है और इस उपचुनाव में अगर राजद एक भी सीट हारती है तब सीधे तौर पर सवाल उठेगा कि क्या महागठबंधन सफल है, क्या भाजपा अकेले तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार को निपटा सकती है। यह तमाम प्रश्न खड़े हो जाएंगे। और सबसे बड़ा सवाल कि गोपालगंज में तो तेजस्वी यादव को अपने ही मामी को पटखनी देनी होगी। मतलब कि गोपालगंज में तेजस्वी यादव के सामने सबसे बड़ी चुनौती अपनी खुद की मामी बनी हुई है और मामी चुनावी मैदान में उतरकर ताल ठोक रही हैं। कुल मिलाकर गोपालगंज हो, मोकामा हो, दोनों जगहों पर अब तेजस्वी यादव जाएंगे, वहां पर लगातार जनसभाएं करेंगे और लगभग महीनों बाद तेजस्वी यादव बिहार में जनसभा के जरिए एक बार फिर से गरजेंगे, मैदान में उतरकर पसीना बहाएंगे और सीधे तौर पर जनता के बीच में जाएंगे। तेजस्वी यादव जितना पसीना बहाएंगे परिणाम उतना उनके पक्ष में आएगा और अगर गोपालगंज या मोकामा कहीं कुछ गड़बड़ होती है तब सवाल सीधा तेजस्वी यादव पर उठेगा। बाकी अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। सबसे पहले बात अगर हम गोपालगंज की करें तो गोपालगंज के उपचुनाव में मोहन गुप्ता को टिकट देकर तेजस्वी यादव ने इतना तो बता दिया कि रणनीतिक तौर पर उनसे आगे कोई नहीं है। कहा जा रहा था कि बनिया वर्ग को टिकट देना तेजस्वी यादव के लिए फायदेमंद होगा, राजद के लिए लाभदायक होगा, क्योंकि वैश्य वर्ग का जो वोटर है वो शहरी क्षेत्र में ज्यादा है, गोपालगंज में उसका प्रभाव है। और अगर वैश्य जो है मतलब कि बनिया वर्ग वो तेजस्वी यादव की राजद के साथ गोलबंद होता है, मोहन गुप्ता के नाम पर उनके साथ आता है और यादव मुसलमान ये सारे जातियां अगर एक साथ आती हैं तब तेजस्वी यादव की गाड़ी निकल जाएगी। लेकिन भाजपा भी कमजोर नहीं है, भाजपा की तरफ से भी जो अगड़ी जातियों के गोलबंद होने का जो बात कहा जाता है वो वहां पर लगातार बना हुआ है। अगर अगड़ी जातियां गोलबंद होती हैं तब लड़ाई तेज होगी। दूसरी बात कि गोपालगंज में भारतीय जनता पार्टी कई दफा से जीतती रही है तो उसका पलड़ा भारी है और तेजस्वी यादव गोपालगंज के मैदान में जितना पसीना बहाएंगे उतना उनके लिए फायदेमंद होगा। गोपालगंज में सबसे बड़ी समस्या है कि तेजस्वी यादव की अपनी मामी इंदिरा देवी चुनावी मैदान में है। इंदिरा देवी चुनाव लड़कर जो पूरे के पूरे मुकाबला है उसको त्रिकोणीय बना चुकी हैं। गोपालगंज का मुकाबला अब किसी दो पार्टी के बीच में नहीं बल्कि तीन लोगों के बीच में हो रहा है। एक तरफ है तेजस्वी यादव के उम्मीदवार मोहन गुप्ता, दूसरी तरफ है भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार कुसुम देवी और बीचों बीच खड़ी है तेजस्वी यादव की मामी इंदिरा देवी।
मतलब कि गोपालगंज में तेजस्वी यादव के लिए इतना आसान सब कुछ नहीं रहने वाला है। गोपालगंज में तेजस्वी यादव को पसीना बहाना पड़ेगा, तेजस्वी यादव को मेहनत करनी पड़ेगी और इसके बाद मोकामा का भी हालचाल इतना ठीक नहीं है कि इस बार एक तरफा अनंत कुमार सिंह की जीत हो जाए या एकदम मानकर चला जाए कि नीलम देवी की जीत पक्की है, वहां से तेजस्वी यादव की राजद का झंडा लहरेगा ही। इस बार सोनम देवी उम्मीदवार है, सोनम देवी ललन सिंह की पत्नी है और ललन सिंह कौन है तो मोकामा के लोकल क्षेत्र में उनका गहरा प्रभाव है। कहा जा रहा है कि अगर सूरजभान सिंह जो ललन सिंह है वो इन सब लोगों की अगर तिकड़म काम आ गई तब अनंत कुमार सिंह की परेशानी बढ़ेगी और अनंत कुमार सिंह की परेशानी बढ़ेगी मतलब कि तेजस्वी के लिए बुरी खबर आएगी। अब तेजस्वी यादव के लिए सबसे बड़ा सवाल यही है कि अपने जो उन्होंने गठबंधन बनाया है, नई सत्ता बनी है, उस पर सवाल उठाने से बचने के लिए किसी भी प्रकार से दोनों उपचुनाव में जीत दर्ज की जाए, क्योंकि अगर उपचुनाव राजद हारती है तब सीधे तौर पर सवाल उठेगा कि भाजपा तो तेजस्वी और नीतीश कुमार को अकेले ही निपटा सकती है, अकेले ही हरा सकती है और एक बार अगर यह संदेश गया तब आगे आने वाले चुनावों में इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा। बाकी अब देखना होगा कि तेजस्वी यादव मैदान पर कब उतरते हैं, तेजस्वी यादव अपने प्रत्याशियों के समर्थन में कब से जनसभाएं शुरू करते हैं और निश्चित तौर पर तेजस्वी यादव का जब जनसभा होगा तब माहौल राजद के पक्ष में बनेगा। बाकी आपका क्या विचार है उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। उपचुनाव को लेकर जो कुछ नई खबर आएगी, जो कुछ नया अपडेट आएगा, तमाम जानकारी जनता जंक्शन के माध्यम से आप तक हम पहुंचाएंगे। आप जनता जंक्शन के साथ जुड़े रहिए। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।